इस समय हम लोग मदुबन में मौझूद हैं, आप देख सकते हैं कि मदबन का यह इलाका है और इस समय हम लोगे जू फसल है जो गेहु का फसल है उस गेहूं के फसल में खड़े हैं, हम चाहेंगे कि कैमरामेन हमारे दिखाएं, यह देखिए किस तरह से यहाँ पे जो पसू है, इस पूरे फसल को बरबाद किये हैं, यह देख लिजिए सब काट दिया गया है, एक भी बाल इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा, इधर आ हैं, आप तादात देख रहे होगे कि कितनी तादात में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आज, नौद, दो, सिगार, भारत, से रस, से उपर यहाँ पे छुट्टा पसूए हैं, और गौसालाएं बनाई गई है कागज में, लेकिन अभी जमीनी जो हकीकत देखी ज कितना नुकसान हो रहा होगा, इस समय कितना नुकसान हो रहा होगा, आपको प्राद समय तो समय बर्बाद हो या निया जो पूजी लगा है उसकी पैसा समय दोनों बरबाद हो गें की सान का और इसका कारण क्या है सरकार और सरकार के साथ मोज़ियों कि तर्म जिम्मेदार सी शूल कि घंक लिवे हमार थे लागे dalam ako प्राबर दावा किया जा रहा है कि पशुओं के लिए बाडाएं बनाई गई हैं उनको बेवस्ता दी जा रही है जगा जगा गाओं गाओं तक देखे न सर बेवस्ता देने पर देख लिजिए यह हाल है हम लोग का बेवस्ता देने पर इस हिसाद से मतलब यह पूरा खेतम तक देख रहे हैं कि पूरे पसु जो है बाचा है पूरे खेत को चर रहा है हमने आपको यह फसल भी दिखाई किस तरह से काट करके खा रहा है है और बहुत अच्छा बेवस्ता दिया गया चुट्टा पसुओं को जो है कि पैसा भी लिया जा रहा है यानि जिस तरह से लूट सकते हो तो लूट कि धरातल पे कोई काम नहीं दिखना चाहिए जितना है एक छोटा करमचारी हो या बड़ा पवा वाला अधिकारी हो वह सब जो है लूटने पर लगे हुए है अब बताईए यह किसान का जो फसल है यह किसका बाप लाकर के देगा उसको यहां किसका बाप लाकर के इस किसान को देगा अधिकारी अपने बाप के भर से लाके देता है उसको बनाना चाहिए कम चेकम गौशाला बनाए हो भईया तो सरकार का यह फर्मान है नथी करो ले जाओ नो ले जाए करके गौशाला में डालो उसको चारा खिलाओ यह क्या कर रहा है यह बताओ यह फसल पूरी ब सोचने वाली बात है और बहुत यह सर्मिंदगी वाली बात है कि किसानों को किस तरह से बहुत किया जा रहा है जो कि ducksनों कर दो किiset करों के लिए बने रहे हैं अतन भासकर के साथ में मोहमद राशी दृषण धल्येस